मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, वर्ष 2022 थोड़ा समय इसके लिए रह गया है, परंतु जो इसके लिए पहले तैयारी करके रखेगा उसको सफलता सुनिश्चित होगी। शुरुआत जो पहले कर देता है उसकी सफलता का रास्ता भी आसान हो जाता है और सफलता तो सुनिश्चित हो ही जाती है। साथियों, हमारी इस विशिष्ट श्रृंखला में हम चर्चा कर रहे हैं प्रत्येक राशि के लिए 2022 कैसा रहने वाला है, कौन से उसके सकारात्मक पक्ष हैं और कौन से उसके थोड़े से नकारात्मक पक्ष हैं, इन दोनों पर ही हम प्रकाश डाल रहे हैं। साथियों, श्रृंखला हमारी जारी है और आप भी अपनी राशि से संबंधित यदि जानकारी चाहते हैं कि क्या लेकर के आया है आपके लिए वर्ष 2022, तो इस श्रृंखला को आप अवश्य ही देखिए। साथियों, कबीर दास जी ने भविष्य को लेकर के और भविष्य को बेहतर बनाने को लेकर के एक बहुत सुंदर बात कही, बहुत ही सामान्य शब्दों में, आपने जरूर सुनी होगी। काल करे सो आज कर और आज करे सो अब, पल में परलय होएगी तो बहुरी करेगा कब। वो सीधा सा ये बात कह रहे हैं कि जो कल करना है, जो भविष्य में करना है, वो आज ही कर लो, उसकी तैयारी आज ही कर लो। साथियों, भूतकाल जो कि बीत चुका है उसको आप एडिट नहीं कर सकते, परंतु भविष्य को यदि आप पता लगा करके एडिट करने का प्रयास करेंगे तो उसमें काफी हद तक आपको सफलता अवश्य ही मिल जाएगी। साथियों, किस क्षेत्र में आपको लाभ, किस क्षेत्र में हानि होने वाली है, क्या आपकी प्लानिंग बिल्कुल सही तरीके से सटीक बैठने वाली है, प्रमोशन होने वाला है, वेतन वृद्धि होने वाली है, डिमोशन होने वाला है, क्या-क्या परिवर्तन होने वाला है, यदि पहले से हमें पता लग जाए तो हम उसकी एडिटिंग का प्रयास जरूर कर सकते हैं। तो आइए साथियों, बिना किसी देरी किए हम जानते हैं वृषभ राशि के लिए 2022 कैसा रहने वाला है। साथियों, हमारा प्रयास है कि ये राशिफल की श्रृंखला बहुत ही संक्षेप और बहुत ही सारगर्भित रहे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ सकारात्मक, कुछ पॉजिटिव पक्षों की।
वर्ष 2022 जो है वो यदि वृषभ राशि के लिए ये कहा जाए कि नवीन अवसरों का एक द्वार खोल देगा तो बिल्कुल भी गलत नहीं रहेगा। भविष्य में जिस शिखर पर आपको पहुंचना है उसकी पृष्ठभूमि, सफलता की पृष्ठभूमि, उसकी जो इबारत है वो 2022 में ही लिखी जाने वाली है। इसके लिए आपको अभी से कमर जरूर कस लेना चाहिए। छात्रों के लिए ये इस मायने में विशेष और सुखद रहने वाला है कि जो छात्र प्रोफेशनल स्टडीज कर रहे हैं, अपने अंतिम वर्ष की परीक्षा देंगे 2022 में, उनको कैंपस से बहुत अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा। ऐसे छात्र जो कि विदेश जाना चाहते हैं पढ़ाई करने के लिए, उनको विदेश में किसी अच्छी यूनिवर्सिटी, किसी अच्छे श्रेष्ठ कॉलेज में दाखिला भी अवश्य ही मिल जाएगा। और ऐसे मेरे भाई जो बेरोजगार हैं और विदेश जाकर के वो पीआर प्राप्त करना चाहते हैं तो उनको भी विदेश में इच्छित जॉब जरूर मिलेगी। साथ ही जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी को प्राप्त करने की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी वर्ष 2022 बहुत खास रहने वाला है, क्योंकि छात्रों के लिए हम देखते हैं पंचम भाव को, और पंचम भाव में जो मंगल का गोचर है वो पूरे वर्ष भर आपको सपोर्ट करता रहेगा। साथियों, बात मैं थोड़ी सी स्वास्थ्य पक्ष की भी करूंगा। वृषभ राशि के जो जातक किसी भी बीमारी से ग्रस्त हैं, उनकी वो जो बीमारी है उसमें बहुत ज़्यादा कमी 2022 में आएगी। और ख़ास तौर पर हमारे घर के जो वरिष्ठ सदस्य हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनको भी स्वास्थ्य लाभ अवश्य ही मिलेगा। साथियों, जो नौकरी पेशा है, चाहे फिर वो सरकारी नौकरी कर रहे हैं या फिर वो निजी क्षेत्र में हैं या किसी मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी कर रहे हैं, वो अपनी तरक्की के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं। साथियों, वेतन वृद्धि तो उनकी होगी ही, दायित्व भी उनका बढ़ेगा और नौकरी में उनका रुतबा भी अवश्य ही बढ़ेगा। कारण बनेंगे शनिदेव। शनिदेव वृषभ राशि के लिए वैसे भी योग कारक होते हैं और भाग्य भाव में जो उनका गोचर है वो उनके लिए अतिरिक्त आय का सृजन करेगा। जो कारोबारी हैं वो एक नवीन व्यवसाय जरूर ही प्रारंभ करेंगे। ऐसे वृषभ राशि के भाई और बहन जो कि अपना घर तलाश रहे हैं, चाहते हैं कि अपनी छत के नीचे वो शिफ्ट हों, तो अगस्त के बाद में उनको इसका अवसर भी अवश्य ही मिलेगा। अब बात करते हैं शीर्षक की, जो हमने लिखा है संतान सुख अवश्य ही मिलेगा। साथियों, इसकी खुशखबरी आपको वर्ष के अंत तक अवश्य ही मिल जाएगी, वर्ष के उत्तरार्ध में मिल जाएगी। संतान सुख लेकर के आया है और ख़ास तौर पर ऐसे जातक जो कि बहुत समय से प्लानिंग कर रहे थे पर सफलता उनको प्राप्त नहीं हो रही थी, उनको संतान सुख की जो सौगात है वो वर्ष 2022 अवश्य ही देगा। तो ढेर सारी आपको शुभकामनाएं।
तो साथियों, जैसे फूलों के साथ में कांटे भी होते हैं, हर चीज का एक स्याह पक्ष भी होता है, तो कुछ नकारात्मक पक्ष भी लेकर के आए हैं जिसको हम बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकतेंगे और आपको उसका ख्याल रखना चाहिए ताकि उस नकारात्मकता को आप काफ़ी हद तक कम कर सकें। सबसे पहली आपको सावधानी बरतनी है अपने खर्चों में, क्योंकि वर्ष 2022 आपके खर्चों को बेतहाशा बढ़ाएगा, मामूली नहीं, बेतहाशा बढ़ाएगा। मंगल, गुरु और शुक्र की जो युति है वर्ष के मध्य में, वो आपकी इच्छाओं पर खर्च करेगी। देखिए, व्यक्ति जब अपनी आवश्यकताओं पर खर्च करता है तो वो खर्चा कम होता है, पर जब वो अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए खर्च करना प्रारंभ कर दे तब खर्चों की कोई सीमा नहीं होती। किसी ने ठीक ही कहा है कि शौक बड़ी चीज है, परंतु आप इस पर कंट्रोल जरूर रखें। दूसरा जो स्याह पक्ष है वो है प्रेम का पक्ष, लव का पक्ष या लव मैरिज का पक्ष। जिन जातकों ने लव मैरिज की है उनके संबंधों में तनाव यहां पर स्पष्ट रूप से 2022 में होंगे। और यदि आप अभी प्रेम में हैं और चाहते हैं कि आपका प्रेम विवाह संपन्न हो जाए तो उसमें भी बाधाएं अवश्य आएगी। एक दूसरे के परिवारों के जो व्यक्ति हैं वो विवाह के लिए बहुत आसानी से राजी नहीं होने वाले। साथियों, पंचम भाव जो है वहां से प्रेम और प्रेम संबंधों का निर्णय किया जाता है और पंचम भाव के स्वामी आपके बन रहे हैं बुध, जो कि नवम भाव में गोचर करेंगे। कई व्यक्ति आपके जीवन में आएंगे। यदि आप सच्चे प्यार की तलाश कर रहे हैं तो इस वर्ष आपको हो सकता है कि निराश ही रहना पड़े। तो साथियों, आज इस एपिसोड में हमने चर्चा की कि वर्ष 2022 कैसा रहेगा वृषभ राशि के लिए। आपको ये अपनी जन्म लग्न की राशि से देखना है। साथियों, इसी प्रकार से ये श्रृंखला हमारी जारी है। आपके स्नेह के हम आकांक्षी हैं। आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।